हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपने जनवरी 2024 सेशन में Admission लिया है तो आपको June 2024 का Exam देना है या फिर नहीं देना है। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आप भी अपने June 2024 Exam की तैयारी करने जा रहे हैं तो आपको नीरज पब्लिकेशन की तरफ से एक खास ऑफर दिया जा रहा है। सिंपली आपको नीरज बुक्स डॉट कॉम इस वेबसाइट पर आना है। पर आप अगर नीरज पब्लिकेशन की बुक IGNOU की गाइड बुक परचेस करते हैं तो यहाँ पर आपको एमआरपी पर 50% का डिस्काउंट दिया जाएगा। यहाँ पर IGNOU की सारी गाइड बुक आपको मिल जाएंगी, चाहे आपका बैचलर डिग्री का प्रोग्राम हो चाहे आपका मास्टर डिग्री का, सभी बुक्स यहाँ पर अवेलेबल है। तो आप आज ही इस ऑफर का फ़ायदा उठा सकते हैं। साथ के साथ आप मेरा special promo code MA2023 use करके अलग से एक्स्ट्रा डिस्काउंट का बेनिफिट ले सकते हैं, जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों अब टॉपिक पर आते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी IGNOU के June 2024 Exam के लिए Exam Form रिलीज़ किए जा चुके हैं। ऐसे में June 2024 का Exam जनवरी 2024 के Students को देना है या नहीं देना है, तो जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पर ये दिस यहाँ पर June 2024 का Exam Form आपको दिया गया है और यहाँ पर साफ-साफ बताया गया है कि जिन भी Students ने जनवरी 2024 में Admission लिया है, किसी भी सर्टिफिकेट, पीजी सर्टिफिकेट और जितने भी सेमेस्टर बेस्ड के प्रोग्राम हैं, तो उसके स्टूडेंट, तो उन सभी प्रोग्राम के Students को अभी June 2024 का Exam देना है। यानी कि June 2024 का जो Exam है वो सभी Students देंगे जिन्होंने जनवरी 2024 में किसी भी सर्टिफिकेट या फिर पोस्ट ग्रेजुएट सर्टिफिकेट या फिर पीजी सर्टिफिकेट या सेमेस्टर मोड के प्रोग्राम में अगर आपने Admission लिया है। और इसके लिए जो डेट है यहाँ पर, अगर आप यहाँ पर Admission लिया, आपका Admission कंफर्म हो गया है, तो 22 अप्रैल तक आप अपना Exam Form भर सकते हैं। इसके बाद 23 अप्रैल से लेकर 25 मई तक ग्यारह सौ रुपये लेट फाइन के साथ आपका Exam Form भरा जाएगा। यहाँ पर जितने भी सर्टिफिकेट बेस्ड प्रोग्राम के Students हैं और जितने भी पीजी सर्टिफिकेट और सेमेस्टर मोड के Students जैसे कि बीसीए, एमसीए, पीजीडीसीए और भी बहुत सारे प्रोग्राम हैं जो सेमेस्टर मोड में हैं, तो अगर आपके भी ये सभी प्रोग्राम हैं तो आप June 2024 का Exam Form जल्द से जल्द भर दें, जिस, जिसका Exam June में होगा। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि June 2024 Exam के लिए आप एलिजिबल हैं या नहीं। June 2024 में आपको Exam देना है अगर आपने पीजी सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट या सेमेस्टर मोड के प्रोग्राम में Admission लिया है और आपको अभी तेईस और आपको अभी 22 अप्रैल तक अपना Exam Form भी भरना है। 22 अप्रैल तक कोई भी लेट फाइन नहीं लिया जाएगा। दो सौ, दो सौ रुपये आपसे पर सब्जेक्ट फीस ली जाएगी और 23 अप्रैल के बाद आपसे ग्यारह सौ रुपये लेट फाइन लिया जाएगा। साथ के साथ Exam फीस भी लगेगी आपकी। देन Exam Form भरने के बाद June में आप Exam दे सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।